देखिए, मैं सौरभ सिंह राजपूत जो है पंडित खुशीलाल शर्मा शासकीय आयुर्वेद महाविद्यालय एवं संस्थान में तृतीय और मूंग की दाल के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि मूंग की दाल आयुर्वेद में सभी संहिताओं में वर्णित है, जो है शिम्बी धान्य कि यानी कि जिसमें दाल की पूरे बारे में वर्णित किया गया है, उसमें उसको बताया गया है। तो सबसे जो उत्तम दाल जो है वो बताया गया है मूंग की दाल को, और साथ में इसको ग्राही बताया गया है, ज्वरघ्न यानी कि फीवर के टाइम में उसे इस्तेमाल कर सकते हैं, डायरिया के टाइम पे इस्तेमाल कर सकते हैं। और शीत वीर्य को होता है इसमें, कटु विपाकी जो है मधुर रस प्रधान। तो हम इसको जो है और कई जगह पे यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि हम इसके जो है उपनाह बनाकर यानी कि इसके पतले पतले उपले जैसा बनाकर उसको हम जहाँ पर जो है जलन या उससे रिलेटेड जो पेन होता है वहाँ पर हम उसको यूज़ करते हैं। साथ में पटोल पत्र और आमलकी के साथ उसको मिला के हम विसर्प में यानी कि विटिलिगो में इस्तेमाल करते हैं। और अगर हम मॉडर्न पर्सपेक्टिव से बात करें तो इसमें कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स काफ़ी इंपॉर्टेंट मात्रा में पाई जाती है, जैसे कि इसमें हर 100 ग्राम में 24 ग्राम लगभग प्रोटीन होता है, 16 ग्राम के आसपास फाइबर्स होते हैं, vitamin B six, B nine enriched होता है, उसकी वजह से उससे इम्यून रिस्पॉन्सेज के लिए अच्छा हो जाता है। और साथ ही विटामिन बी नाइन जो फोलेट है वो रेड ब्लड सेल्स के प्रोडक्शंस में इस्तेमाल होता है, उसको इन, जो है बढ़ाता है। तो इन सारी चीज़ों में आप moong dal का इस्तेमाल इसके लिए कर सकते हो। तो सबसे पहले तो आपको इम्यूनिटी इम्यूनिटी जो बॉडी की जो पावर होती है वो बढ़ जाती है, तो आप लगभग लगभग सभी बीमारियों से जो है वो लड़ने की क्षमता उनकी बढ़ जाती है। साथ में फोलेट की मात्रा होने की वजह से आपकी हीमोग्लोबिन इसमें बढ़ती है। और जब फीवर हो या फिर जब आपको डायरिया हो रहा हो तो ये क्योंकि लघु होता है यानी कि आपको पचाने में ईजी है, तो आप उसको उस टाइम पर इस्तेमाल कर सकते हो। कोलेस्ट्रॉल और ब्लड शुगर के लिए भी, जैसे कि, और जब भी आप सबसे इम्पोर्टेंट इसका यूज़ ये है कि जो असमय की भूख होती है जिसमें हमको कुछ भी ऐसा ही नॉर्मल खाने का मन करे तो आप उसमें मूंग का दाल का इस्तेमाल करो तो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। बेहतर तो यही होगा कि मूंग की दाल को आप जो है दाल जैसा हम बना कर खाते हैं उसको उबाल कर जो खाते हैं वो ज़्यादा अच्छा बेनिफिशियल माना जाता है। और बाकी जो है हम उसके जो है विभिन्न तरीके के फॉर्मुलेशंस भी यूज़ होते हैं, आप जो है उसमें थोड़ी सी आमलकी डाल लें, है ना, और घृत के साथ उसका उपयोग करें तो और ज़्यादा बेनिफिशियल हो जाता है वो।